मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। तो कैसे हो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे एंड आप अपनी लाइफ में एंजॉय भी कर रहे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको छह ऐसे बड़े साइन बताने वाला हूँ जिससे आपको पता लगेगा कि आपका जो है हाई testosterone है, लो testosterone है या testosterone नॉर्मल है। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखना, अंत तक देखना, तभी आपको पता चल पाएगा कौन से ऐसे छह बड़े साइन हैं जिससे आपको पता चलेगा कि लो testosterone है कि हाई testosterone है या नॉर्मल है आपका। और साथ ही साथ मैं इस वीडियो के अंदर ये भी बताऊंगा कि testosterone को नेचुरल तरीके से कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे बूस्ट कर सकते हैं यार। तो मैं आपको सबका भाई ताबिश एंड आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Skyking health and lifestyle. अगर आप चैनल पर नए आए हैं प्लीज चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें। बिना टाइम वेस्ट करें इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटा सा सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप लोग जो है वर्कआउट करते हैं या नहीं करते हैं डेली बेसिस पर, मतलब आप रोज डेली वर्कआउट करते हैं या नहीं करते हैं, येस और नो में आपको आंसर देना है, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। तो अब बात करते हैं कि testosterone आखिर है क्या चीज़, what is testosterone. तो अगर हम बात करें testosterone की तो testosterone एक नंबर वन मेल हार्मोन है। अगर हम बात करें फीमेल्स की, औरतों की, तो जो औरतों के अंदर, फीमेल के अंदर जो हार्मोन होता है उसका नाम होता है एस्ट्रोजन। जैसे कि हमारी जो एज होती है वो तेरह चौदह साल जब हम क्रॉस करते हैं तो हमारी आवाज़ में भारीपन आने लगता है, फेशियल्स जो हेयर होते हैं वो ग्रो करना शुरू कर देते हैं और हमारी मसल्स जो है डेवलप होना शुरू हो जाती हैं। तो ये testosterone की वजह से ही होता है। और जो लोग एजेड हो जाते हैं, मतलब एज ज़्यादा हो जाती है, तो एज के साथ में ये कम भी होता है। तो अब हम बात करते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपका testosterone कम है या नॉर्मल है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं, एक स्टडी हुई थी फॉरेन में, वहां पर बताया गया था कि आपका testosterone जो टेस्ट करवाते हैं लोग ना, तो testosterone टेस्ट करवाने के बाद 300 नैनोग्राम पर डेसीलीटर से कम आता है तो आपका testosterone कम माना जाता है। अगर आपका testosterone उससे ऊपर आता है, अगर आप टेस्ट करवाते हो किसी डॉक्टर के पास में, अगर उससे ऊपर आता है आपका testosterone level तो आपका testosterone सही माना जाएगा, नॉर्मल माना जाएगा। तो अब हम बात करते हैं कौन से ऐसे बड़े साइन है जिससे आपको पता चलेगा कि आपका testosterone कम है, नॉर्मल है या ज़्यादा है। पहला सबसे बड़ा साइन ये है कि नॉट गेनिंग मसल्स। कोई इंसान वर्कआउट बहुत अच्छा कर रहा है, बहुत अच्छी डाइट भी ले रहा है, बहुत अच्छी स्लीप भी ले रहा है, बहुत सारी चीज़ें वो फॉलो कर रहा है और अपनी मसल्स को गेन नहीं कर पा रहा है, तो ये सबसे बड़ा साइन होता है testosterone कम होने का। तो अगर आप ऐसे इंसान हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपका testosterone कम हो सकता है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, जो है testosterone चेकअप करवा सकते हैं। फिर उसके बाद में वो आपको डॉक्टर बताएगा कि आपको क्या करना चाहिए। तो आपको क्या करना है, अगर आपके साथ में ऐसा हो रहा है कि आप वर्कआउट बहुत अच्छा कर रहे हो, डाइट अच्छी ले रहे हो, सब चीज़ अच्छी कर रहे हो, मसल्स गेन नहीं हो पा रही है आपकी, तो आपको हो सकता है कि testosterone कम हो। Number two, low sex drive. अगर किसी भी इंसान को ऐसी प्रॉब्लम है लोअर सेक्स ड्राइव की, तो समझ सकते हो कि उसका testosterone कम है। तो ये पॉइंट अच्छे से आप समझ गए होंगे कि लो सेक्स ड्राइव का मतलब क्या होता है, मैं यहाँ ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करने वाला। नंबर थ्री, लो लिबिडो। इसका मतलब क्या होता है, जब भी आप कोई ऐसी चीज़ देखते हो तो आपके अंदर उत्तेजना इतनी नहीं होती है, आपको कुछ भी महसूस नहीं होता है, कुछ भी फील नहीं होता है। ऐसी चीज़ देखने के बाद इतनी उत्तेजना नहीं होती है, तो आप सोच सकते हो कि आपका testosterone कम हो सकता है। अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है तो आप एक अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो मैं तो यही बोलूँगा कि आप एक अच्छे डॉक्टर के पास जाइए, वो आपको बताएगा कि आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम हो रही है कि अगर आप कोई भी ऐसी चीज़ देखते हो और आपके अंदर इतनी उत्तेजना नहीं होती है, तो हो सकता है कि आपका testosterone कम हो। अगला पॉइंट वो है ओबेसिटी, यानी आप जो है बहुत ज़्यादा मोटे हो, बहुत ज़्यादा ओबेसिटी के शिकार हो। दोस्तों अगर आपके साथ में ऐसा हो रहा है कि आप ओबेसिटी के शिकार हो, बहुत ज़्यादा मोटे हो, तो आपका testosterone चांसेस हैं कि काफ़ी कम होगा। तो आप अपनी ओबेसिटी पर ध्यान दीजिए, अपने मोटापे पर ध्यान दीजिए, अच्छी डाइट लीजिए, अच्छा वर्कआउट करिए, आपका testosterone बढ़ेगा और साथ ही साथ आपकी जो ओबेसिटी है ना वो भी कम हो जाएगी। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो ये है कि आप लोग हर टाइम थका थका महसूस करते हो, टायर्ड महसूस करते हो, फटीक रहते हो आप, आपको कोई भी काम करने का मन नहीं करता है, आपका कोई भी काम करने का दिल नहीं करता है, ऐसा लगता है कि लेटे रहो पूरे दिन। तो आप सोच सकते हो कि आपका testosterone कम हो सकता है। दोस्तों ये तो हो गए कि कौन से ऐसे बड़े साइन हैं जिससे आपको पता लगेगा कि testosterone कम है, नॉर्मल है या ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं कि नेचुरल तरीके से testosterone को कैसे बूस्ट कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं। बात करते हैं पहली चीज़ के बारे में, वो है वेट ट्रेनिंग एक्सरसाइज। दोस्तों स्टडीज़ के मुताबिक ये पाया गया है कि जो इंसान वेट ट्रेनिंग करता है, जो इंसान वर्कआउट करता है, जो इंसान अच्छी एक्सरसाइज करता है, उसका testosterone ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू एक नॉर्मल इंसान जो इंसान वर्कआउट नहीं कर रहा है, एक्सरसाइज नहीं कर रहा है। तो आप क्या कर सकते हो, वेट ट्रेनिंग कर सकते हो, एक्सरसाइज कर सकते हो। जब आप एक्सरसाइज करते हो तो testosterone प्रोडक्शन बढ़ जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहता हूँ, आप लेग्स की एक्सरसाइज मिस ना करें। अगर आप लेग्स की एक्सरसाइज मिस कर दोगे तो testosterone प्रोडक्शन इतना अच्छे से नहीं हो पाएगा, इतना इंक्रीज नहीं हो पाएगा। अगर आप लेग्स की एक्सरसाइज कर लेते हो, थाई की एक्सरसाइज कर लेते हो, तो आपका testosterone बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, बहुत अच्छे से बढ़ेगा। तो आप अच्छे से वर्कआउट करें। और जो इंसान वर्कआउट नहीं करते हैं उनका testosterone कम होता है एज कंपेयर टू जो इंसान वर्कआउट करता है। तो आप पहली चीज़ क्या कर सकते हैं, वर्कआउट कर सकते हैं, जिससे आपका testosterone बढ़ेगा। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो है कि आपको अच्छी डाइट लेना है। अच्छी डाइट में क्या करना है, protein, carbohydrate and healthy fats. और आपको कोशिश करना है कि फास्ट फूड बिल्कुल अवॉइड कर देना है। स्टडीज़ के मुताबिक ये पाया गया कि जो इंसान फास्ट फूड खाता है, जंक फूड खाता है, ऑयली फूड खाता है, तो उसका testosterone कम होता है। आपको क्या करना है कि oily food, junk food, fast food बिल्कुल कम से कम खाना है। आपको अच्छा खाना खाना है, हेल्दी खाना खाना है, जिससे आपका testosterone बढ़ेगा। और जब testosterone बढ़ेगा तो आपकी लाइफ बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। और आपको क्या करना है, अच्छी डाइट में जैसे प्रोटीन में आप जो है क्या कर सकते हैं, चिकन, अंडे, दूध, पनीर, राजमा, छोले, ऐसी चीज़ें खाएं। और आपको अच्छा वाला कार्बोहाइड्रेट लेना और हेल्दी फैट्स में आप बादाम, काजू थोड़े बहुत ऐड कर लीजिए, जिससे आप काफ़ी हेल्दी बन जाओगे और आपका testosterone भी बढ़ जाएगा। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो है मिनिमाइज स्ट्रेस, यानी आपको स्ट्रेस कम से कम लेना है, टेंशन कम से कम लेना है। जो इंसान टेंशन ज़्यादा लेता है, स्ट्रेस ज़्यादा रहता है जिसके ऊपर, तो उसका testosterone कम होता है। तो आपको क्या करना है, टेंशन कम से कम लेनी है। अगर आप टेंशन ज़्यादा लोगे, स्ट्रेस ज़्यादा लोगे, तो आपका testosterone कम हो जाएगा। तो आपको सोचिए कि यार टेंशन लोगे आप, मतलब टेंशन किस बात की ले रहे हो, मतलब ये समझ में नहीं आता है। टेंशन होती है, मानता हूँ बहुत सारी चीज़ों की होती है, फैमिली में टेंशन होती है, रिलेशनशिप में टेंशन होती है, बच्चों की होती है, पैसे से रिलेटेड होती है, पर आपको उसको मैनेज करना आना चाहिए, किस तरीके से आप उसको मैनेज करते हो। तो आपको क्या करना है, टेंशन कम से कम लेनी है, जिससे आपका testosterone सही रहे और आपकी लाइफ अच्छी रहे, आप हैप्पी रहो काफ़ी। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो है गुड स्लीप। मैं आपको बताऊँ, जो इंसान अच्छी स्लीप लेता है, सात से आठ घंटे की एक साउंड स्लीप लेता है, हाई क्वालिटी स्लीप लेता है, तो उसका testosterone काफ़ी अच्छा होता है। तो आपको क्या करना है, अच्छी स्लीप लेनी है, हाई क्वालिटी स्लीप लेनी है। आज के टाइम पे लोग आपको पता है क्या कर रहे हैं, बारह एक बजे सोते हैं, दो बजे सोते हैं, तीन बजे सोते हैं।
फिर उनका हाल क्या होता है, उनका फेस बिल्कुल बेकार हो जाता है, डल हो जाता है, उनकी पूरी बॉडी ख़राब हो जाती है। और आपको क्या करना है, अच्छी स्लीप लेना है, साउंड स्लीप लेना है। उनका testosterone कम हो रहा है, आपको ऐसा नहीं करना है, आपको साउंड स्लीप लेना है, अच्छी स्लीप लेना है। आपको ऐसा नहीं छोटे छोटे नैप नहीं लेना है कि एक दो घंटे के लिए सो गए फिर से उठ गए, फिर एक दो घंटे के लिए सो गए फिर से उठ गए, आपको ऐसा नहीं करना है। जब एक बार आप सो गए हो तो अच्छे से स्लीप लेनी है, साउंड स्लीप लेनी है। अगर आप अच्छी स्लीप लोगे तो आपका testosterone बढ़ेगा मेरे दोस्तों। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, वो है सप्लीमेंट को लेकर। वैसे मार्केट में बहुत सारे सप्लीमेंट अवेलेबल हैं, तो मैं आपको एक सप्लीमेंट बताना चाहता हूँ, ये आप ऐड कर सकते हो, काफ़ी हेल्प करेगा। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आपने ये सप्लीमेंट ऐड किया आपका testosterone लेवल बिल्कुल फाड़ के निकल गया, मतलब ऐसा नहीं होने वाला है। आपका testosterone इंक्रीज होने में काफ़ी हेल्प करता है, वो है अश्वगंधा। अश्वगंधा एक ऐसी हर्ब है, बहुत टाइम से पहले से यूज़ करते हुए आ रहे हैं लोग, तो आप अपनी डाइट में अश्वगंधा ऐड कर सकते हो। अश्वगंधा काफ़ी हेल्प करता है, आपका स्ट्रेस लेवल भी कम करता है, टेंशन भी कम करता है, आपको अच्छी नींद लाने में भी हेल्प करता है और साथ ही साथ testosterone बढ़ाने में भी मदद करता है। तो आप अश्वगंधा ऐड कर सकते हो, काफ़ी हेल्प करता है, काफ़ी मदद करता है। और साथ ही साथ मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला था स्टेरॉइड के बारे में। दोस्तों आज के टाइम पे लोग गलत तरीका यूज़ करते हैं अपना testosterone बढ़ाने के लिए, बहुत सारे इंजेक्शन, बहुत सारी दवाइयाँ खा रहे हैं अपना testosterone बढ़ाने के लिए। प्लीज़ ऐसा नहीं करें, क्योंकि इतना ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है उन चीज़ों का आप कभी सपने में भी नहीं सोच सकते। दोस्तों मैं आपको बताऊं, स्टेरॉइड लेने की वजह से बहुत सारे लोग की डेथ हो जाती है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं यार, और हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम हो जाए। प्लीज़ ऐसा ना करें, स्टेरॉइड वगैरह यूज़ ना करें। अगर आपका कोई सीरियस गोल नहीं है, मतलब बॉडी बिल्डिंग जो इंसान कर रहा है, बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन लड़ना है, उनका एक अलग गोल होता है और उनके पीछे डॉक्टर्स लगे हुए होते हैं यार, चेकअप करवाते हैं अपनी पूरी बॉडी का। तो प्लीज़ आप जो है स्टेरॉइड वगैरह ना लीजिए, आपकी बॉडी पर एक्ने हो जाएंगे, आपको लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है, किडनी की प्रॉब्लम हो सकती है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, और साथ आपके जो हेयर लॉस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। प्लीज़ स्टेरॉइड के चक्कर में ना पड़ें। जो मैंने आपको तरीके बताए हैं वो तरीके आप यूज़ करिए, अच्छी डाइट लीजिए और आप लोग हैप्पी रहिए, खुश रहिए, आपका testosterone जरूर बढ़ेगा यार। तो, तो ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगी वीडियो लाइक करें, वीडियो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, मुझे Instagram पर मैसेज कर दिए, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जरूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। Like, share and subscribe. All the best यार, टेक केयर, बाय।